Hello students, welcome back to Mandeep Education Academy YouTube channel. तो बच्चों class 12th term 2 physics के important topics की सीरीज में आज हम लोग बात करने जा रहे हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट derivation की, which is the derivation of prism formula. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बोर्ड एग्जाम में बहुत बार इस पे क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो मैं इसको अच्छे से आपको इस video में एक्सप्लेन करने जा रहा हूं। प्लस आपकी प्रिपरेशन के लिए पीडीएफ नोट्स भी मैं दे रहा हूं जो आपको Mandeep Education Academy की ऐप पर मिल जाएंगे। आप उस ऐप को डाउनलोड कर लो। उस ऐप में एक फोल्डर होगा class twelfth physics term two important topics के नाम से, उसमें आपको इस लेक्चर के पीडीएफ नोट्स तो मिल ही जाएंगे, प्लस इससे पहले जो भी मैंने Term 2 के important topics के लेक्चर्स लिए हैं उन सब के पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे, और जिनके नहीं हैं जल्दी ही उनके अपलोड हो जाएंगे। तो शुरू करते हैं बच्चों। ये है एक प्रिज्म और इस प्रिज्म पे एक लाइट रे आ रही है ऐसे, कोई भी कलर की लाइट रे ऐसे आई। अब ये ये एयर है, ये प्रिज्म बना है ग्लास का, तो ये मीडियम है रेयरर, ये मीडियम है डेंसर। तो रेयरर से डेंसर मीडियम में जब रे आती है तो टुवर्ड्स नॉर्मल बेंड कर जाती है। सो ये नॉर्मल है, है ना, ये इस वाले फेस पे ये रेड वाली लाइन नॉर्मल है, तो ये ऐसे आई और नॉर्मल की तरफ बेंड कर गई ऐसे। फिर ये डेंसर टू रेयरर जब गई तो denser to rarer away from normal bend करेगी, तो यहां पर ये नॉर्मल है तो डेंसर टू रेयरर गई तो अवे फ्रॉम नॉर्मल बेंड कर गई, तो ये इसका पाथ है। डेल्टा है एंगल ऑफ डेविएशन, मतलब ये है इंसिडेंट रे और ये है इमरजेंट रे, यानी प्रिज्म की प्रेजेंस की वजह से इस लाइट रे के पाथ में कितना डेविएशन हुआ। ये ऐसे जा रही थी और जब ये प्रिज्म से निकली तो ये ऐसे हो गई, तो ऐसे का ऐसे हो जाना मतलब इतना डेविएशन आया, so that is called angle of deviation, जिसको हम डेल्टा से डिनोट करते हैं। ठीक, ये रे ऐसे आई, ये इसका एंगल ऑफ इंसिडेंस हो गया I one, ये नॉर्मल के साथ रिफ्रैक्टेड रे का एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन R one. वैसे तो ये इमरजेंट एंगल है, बट हमने इसको आई टू का नाम दिया है कि अगर इधर से ये रे आती है, सपोज उधर से आने की बजाय इधर से आती है, तो ये एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा और ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन होगा। This is I two, this is R. ठीक, हमने देखा कि अगर हम इस I one की वैल्यू बदलते हैं तो डेल्टा की वैल्यू बदलती है और आई टू की वैल्यू भी बदलती है, है ना। इस रे को ऐसे, ये ये ऐसे है ना, ऐसे कर दिया, ऐसे कर दिया, तो आई की I one की वैल्यू बदली, I one की वैल्यू बदलने से आई टू भी बदला और डेल्टा भी बदला। डिफरेंट डिफरेंट डेल्टा की वैल्यूज हमको मिलेंगी डिफरेंट I one की वैल्यूज पे। बट हमने एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज देखी कि उन सारी डेल्टा की वैल्यूज में सबसे छोटी वैल्यू तब आती है जब I one और आई टू बराबर होते हैं, यानी एंगल ऑफ इंसिडेंस और एंगल ऑफ इमरजेंस जब बराबर होते हैं तो angle of mini angle of deviation minimum होता है। यानी कि अगर अगर I one और आई टू इक्वल हैं तो डेल्टा जो है वो डेल्टा एम से हम डिनोट करेंगे, यानी एंगल ऑफ, इसको क्या बोलते हैं, एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन, ठीक है। और हम इस बात को बहुत इजीली प्रूव कर सकते हैं। पिछले डेरिवेशंस में जब हमने derivation किया ए डेल्टा म्यू वगैरह के बीच में रिलेशन निकाला, तो हमको पता चला कि डेल्टा जो होता है वो I one plus I two minus A होता है। और इस इक्वेशन से हम बहुत इजीली प्रूव कर सकते हैं कि डेल्टा मिनिमम होता है जब I one और आई टू बराबर होते हैं। कैसे? अगर मैं इस I one को लिखूं अंडर रूट I one का होल स्क्वायर तो लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, और आई टू को लिखूं अंडर रूट आई टू का होल स्क्वायर, क्योंकि यार रूट से स्क्वायर तो कट ही जाएगा ना। और साथ में यहां पे मैं two under root I one I two लिख दूं और टू अंडर रूट माइनस में आई वन आई टू लिख दूं तो ये दोनों कट जाएंगे, लिख सकता हूं। और इस माइनस ए को एज it is लिखा रहने दूं। हम ये कर क्यों रहे हैं अभी पता चल जाए। तो देखो A square plus B square minus two A B, इन तीनों टर्म्स को मिला के we can write under root I one minus under root I two का होल स्क्वायर। इस टर्म को एज इट इज लिखा रहने दो, माइनस ए। अब आप देखो किसी भी चीज की मिनिमम वैल्यू तब आती है अगर उस चीज में कोई स्क्वायर आ जाए, तो स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू जीरो होती है because square can never be negative. तो देखो ये तो I one I two fix हो गए, ए तो है ही फिक्स, तो इस ये तो ऐसे ही रहेगा। तो इस पूरे की मिनिमम वैल्यू तब होगी जब ये सबसे छोटा होगा, और ये सबसे छोटा तब होगा जब इसकी वैल्यू जीरो होगी क्योंकि ये स्क्वायर है। और इसकी वैल्यू जीरो कब होगी? अगर ये जीरो है तो हम ये लिख सकते हैं कि डेल्टा जो है वो डेल्टा एम होगा, यानी एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन होगा। और ये उधर गया, रूट हटा दिया, यानी कि हमें पता चल गया कि जब I one और आई टू बराबर होते हैं तो डेल्टा सबसे कम होता है, जिसको डेल्टा एम से डिनोट किया जाता है। और अगर I one I to बराबर हैं तो आर वन और are to भी बराबर होंगे, है ना, एंगल ऑफ इंसिडेंस बराबर है दोनों, तो एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन भी बराबर। अच्छा, तो बताओ फिर क्या हो गया, डेल्टा की जगह डाल दें डेल्टा एम, तो I one I to दोनों की जगह हम एक ही आई डाल दें। अब I one I to दोनों बराबर हैं तो हम उनको I one I to थोड़ी लेंगे, हमने उसको आई ले लिया, तो I plus I minus A, हमें यहां से आई की वैल्यू निकालनी है, तो delta M is two I minus A which gives I equal to delta M plus A divided by 2. Also एक और रिलेशन हमने निकाला था R1 plus R2 equal to A. अब आपको पहले ये रिलेशंस डिराइव करने होंगे, वो डिपेंड करता है क्वेश्चन की वेटेज पे। दो नंबर का क्वेश्चन आए तो आप डायरेक्ट ये बोलना कि ये रिलेशंस होते हैं और डिराइव कर देना, लेकिन अगर क्वेश्चन आता है तीन नंबर का तो आप पहले ये डिराइव करना। पिछला वाला जो लेक्चर था उसमें मैंने ये डिराइव किए हैं, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। ठीक, आर वन और आर टू दोनों की जगह आर डाला तो two R equal to A, और यहां से हमको आर की वैल्यू मिल गई A by two. Since refractive index of the prism is what? It is sin I by sin R. अब आर और आई की जो वैल्यूज आपने ऊपर निकाली हैं, ये आई है ये आर है, वो यहां पे डाल दो और ये जो रिलेशन आपको मिलेगा यही क्या है, prism formula. देखो आई की वैल्यू ये डाल दी और आर की ये डाल दी, so this is your prism formula. तो बड़ा इंपॉर्टेंट derivation है, इसको प्रिपेयर कर लेना। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए ऑल द वेरी।